हेलो दोस्तों आप लोगों का तेजू अर्गे व्लोग में स्वागत है और अभी हम पहुँच चुके हैं सरिया से 12 किलो मिटर अंदर पोरत धाम में जहां पे महा नदी का पानी बैता है ये देखे यहां पे नाओ भी चल रहा है और यहां पे 36 गड़ का सबसे लंबा पूल जैसे आप लोगों को हम दिखाएंगे गड़्मी का मोसम है इसलिए पानी थोड़ा कम है अभी हमने यहां पे नहा लिया है अभी हम जाएंगे सर्या की तरप उससे पहले आप लोगों को यहां के सबसे लंबा पूल जो है उससे हम आपको दिखा देते हैं और इस सेट में हमारे जो दोस्तों लोग हैं वो अभी नहा के निकर रहे हैं और नाव भी रखा हुआ है आगे में ये देखिए और अभी कुछ लोग नहा रहे हैं आप लोगों को जुम करके दिखाते हैं 36 गड़ का सबसे लंबा पूल जो की पुरत धाम के समीप में इस्थित है अभी हम उस सेट नहीं जाएंगे सीधे यहीं से निकलेंगे सर्या की तरफ इसलिए आप लोगों को थोड़ा जुम करके दिखा देते हैं हम पहुँच चुके हैं सर्या और यह यहां का चौक है अभी हम पूरत धाम से आके राइट साइड में जा रहे हैं हमने अपना साइट ले लिया है और यह यहां की दुकाने लगी हुई है अभी आगे चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं पूरे सर्या का सीन इस साइट का जो व्यू है वो थोड़ा खाली-खाली लग रहा है इसलिए हम अभी यहां से थोड़ी दूर जाके वापस रिटन होने वाले हैं और फिर से आप लोगों का फीचे का जो सीन है वो दिखाएंगे तो अभी हम वापस आ रहे हैं उस साइट से यह वो ट्रक है जो जाते वक्त आप लोगों को इस वीडियो में दिखा था अभी साम का समय हो चुका है और हम लोग सरिया के चौक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं सरिया के रोड में अभी भीड जो है बहुत ही ज़्यादा कम है रोड पूरा खाली खाली नजर आ रहा है और इस साइड में कपड़े की दुकाने लगी हुई है और अभी हम पहुँच चुके हैं सर्या के चौक पे यहां पे महाराजा बस खड़ा हुआ है अभी हम यहां से राइट की साइद में बरम के लागी और कट रहे हैं यहीं से हम अपना व्लोग इंड करते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में